नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, बाजार में एक शानदार और तूफानी तेजी देखने को मिल रही है और सबसे अच्छी बात यह कि आज stock specific action positive side पे ज्यादा है, केवल इंडेक्स लेवल पे नहीं है। मैं आपके साथ एक छोटी सी चीज शेयर करना चाहूंगा। पहले बता दूं किस पे वीडियो, टाटा स्टील पे वीडियो। टाटा स्टील का स्टॉक आज नीचे दिख रहा है आपको अच्छे बाजार में भी। इसके पीछे का मेन रीजन है इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स। कल ही मैंने आपके साथ शेयर भी करे थे, पसंद नहीं आए थे एंड क्लियरली आपसे कहा था ये स्टॉक एक, अ, कहीं ना कहीं नेगेटिव रिएक्शन दिखाना चाहिए। अगर दिखाता है तो समझना रिजल्ट्स पे रिएक्शन है, नहीं दिखाता तो समझ लेना रिजल्ट्स पे रिएक्शन नहीं दिया है स्टॉक ने। और मैक्सिमम ये स्टॉक रिजल्ट्स पे रिएक्शन नहीं देता है। और आज भी मुझे नहीं लगता कोई ज्यादा बड़ा रिएक्शन दिख रहा है, एक परसेंट नीचे है। यहाँ पे कुछ ज्यादा स्मार्ट लोग होंगे जो ये भी कह सकते हैं कि भाई अगर बाजार तेज है तब एक परसेंट नीचे है, बाजार नीचे होता तो ये पांच परसेंट नीचे होता। शायद आप ठीक कह रहे हो, बट मैं आपको सिंपल सी चीज बता दूं, जब तक ये स्टॉक 99 के नीचे नहीं जाने वाला तब तक नीचे नहीं जाने वाला। 99 के नीचे जाते ही 95 का लेवल आ जाएगा। अब इस बीच में कैसे आपको पोजीशन मेंटेन करनी चाहिए अगर आप ट्रेडर हो या फिर इन्वेस्टर हो, उसके बारे में तो बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक मार्केट के बारे में छोटी सी चीज बताना चाहता हूं जो आपके बहुत काम आने वाली है। दोस्तों, जब मार्केट गिरना स्टार्ट हुई थी ना, वो मैंने अपने क्लियरली ऑब्जर्व करी थी एंड मैं वीडियो शूट करता था तो मुझे अच्छी तरह सब कुछ याद है। ऐसा पहले भी बहुत बार हुआ है, लेकिन इस बार जब हम लोग 18,600 पे थे ना जनवरी के मंथ में, जब हाइज लग रहे थे और फिर बाजार गिरना स्टार्ट हुआ था, तब मुझे अच्छे से याद है कि बाजार में क्या हुआ था। वो मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर करना चाहता हूं और मेरा कंक्लूजन क्या है वो बताना चाहता हूं। मुझे अच्छे से याद है कि जब बाजार गिरना स्टार्ट हुए थे, 18,600 की निफ्टी 17,800 पे, आ, जब आई थी तो ऐसा कहा गया मीडिया चैनल्स पे कि इसके नीचे बड़ी गिरावट आएगी। एग्जैक्टली हुआ, 17,800 के नीचे निकलने के बाद 17,200 तक बाजार आया और स्टॉक्स में ट्रस्ट मी कोई नुकसान नहीं हुआ किसी का। पोर्टफोलियो बिल्कुल बिल्कुल ऐसा दी कि पांच परसेंट चार परसेंट कुछ भी नहीं, स्टॉक वहीं के वहीं खड़े थे। और यहां से 17,200 से बाजार ने रिबाउंड मारा और 18,000 पे आ गई मार्केट दोबारा से, ठीक है। और ये रिबाउंड 3-4 दिन में ही आ गया था और वो गिरावट जो थी वो लगभग वो भी छोटी टाइम के टाइम फ्रेम में था, टाइम फ्रेम बड़ा नहीं था, ठीक है। तो 17,200 दोबारा 18,200 400 तक आया बाजार और स्टॉक्स जो है वो फ्रेश आइज पे आ गए। तो लोग अभी भी बुल थे, यानी कि बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी चल रही थी। फिर 18,400 से बाजार दोबारा गिरता है और दोबारा से 17,500 आता है, फिर बड़ी करेक्शन होती है 16,500 तक की, फिर रिबाउंड होता है वहां, फिर स्टॉक्स, फिर स्टॉक्स में पिटाई पड़ती है और एक बार हम 15,200 तक गए और स्टॉक्स में पिटाई पड़ी। अब वहां से इंडेक्स लेवल, अब मैं जो मेन कहना चाहता हूं वो सुनिए, ज्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा। अब इंडेक्स लेवल पे आपको आज 18,200 दिख रहा है निफ्टी और दोबारा, लेकिन क्या स्टॉक्स बढ़े हैं? बिल्कुल नहीं, नहीं बढ़े ना। मैं, मैं, मैं मेरे को पता है कि पोर्टफोलियो में भी नहीं आया, पैसा नहीं बना। लास्ट टाइम 18,600 और अभी 18,200, पैसा नहीं बना। निफ्टी केवल 2% 3% रह गई अपने आइस से, लेकिन पोर्टफोलियो आपकी पांच, अरे स्टॉक्स देखो ना भाई, चार पांच हजार वाला डिवीज लैब साढ़े पांच हजार वाला आज 3700 पे है, पांच छह हजार वाला डॉक्टर रेड्डी कहां पे पड़ा है। आप स्टॉक्स देखो ना, कौन IT 1900 वाला 1700 1900 वाला IT साढ़े पंद्रह सौ पे है, टीसीएस चार हजार वाला साढ़े बत्तीस सौ पे है। ये हैवी वेटेज है। सोलह सौ सत्रह सौ वाला H D F C bank साढ़े चौदह सौ पंद्रह सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा है। कुछ स्टॉक्स आउट परफॉर्म करते हुए दिखे, बाकी आप स्टॉक्स लेवल पे देखो ना, नहीं बना पैसा। सीडीएसएल सत्रह सौ वाला बारह सौ पे ट्रेड कर रहा है, कैम्स चार हजार वाला, तो पैसा स्टॉक्स में नहीं बना है। अब मेन चीज, अगर बाजार यहां से शार्प रिएक्शन देता है नीचे की साइड और आता है दोबारा सत्रह दो सौ सत्रह चार सौ पे और फिर ऊपर आता है ना, तो यहां इंडेक्स लेवल से चार गुना ज्यादा तेजी होने वाली है स्टॉक्स में, क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मार्केट के साथ स्टॉक्स को चलना ही है। हाँ, अगर मार्केट में भी दम नहीं है तो ये दोबारा गिरेगी ना, यह स्टॉक्स की और बुरी पिटाई होगी। लेकिन अगर रियलिटी में मार्केट स्ट्रेंथ दिखा रहा है, सपोर्ट है, बाइंग पॉजिटिव है, तो बाजार ऊपर आएगा और इस बार नीचे आने के बाद स्टॉक्स में आपको रैली दिखेगी, पांच पांच परसेंट, छह छह परसेंट भागते हुए दिखेंगे आपको स्टॉक्स। अभी आज देखिए ना, नायका छह परसेंट ऊपर दिख रहा है, लेकिन हकीकत क्या है, पच्चीस सौ वाला बारह सौ पे मिल रहा है भाई। हकीकत तो यही है ना। तो कहना मैं ये चाहता हूं, अगर मार्केट में रियली में दम है तो दोबारा गिर के जो तेजी बनेगी वो बनेगी स्टॉक्स में अब, और अगर दम नहीं है तो यहां से जो दोबारा गिरेगी वो स्टॉक्स को और पे लेगी और इंडेक्स लेवल पे भी नीचे आ जाएगी। ओवरऑल लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो वाले बिल्कुल भी ये ना सोचे यार मेरा शेयर तो बढ़ा ही नहीं, मार्केट बढ़ गई, क्योंकि आपका शेयर बढ़ेगा, डेफिनेटली बढ़ेगा, तो उसे निकालना मत, क्योंकि अगर मार्केट रियलिटी में पॉजिटिव है तो स्टॉक पॉजिटिव होगा। होप क्लियरली मैं समझा पाया हूं आपको। अब आते हैं टाटा स्टील पे। मुझे पता है वीडियो खिंच गई है और टाटा स्टील के बारे में बात की और बाजार के बारे में बात कर दी। नंबर्स खराब थे, आप सभी को पता है, मार्केट के अनुमान भी कमजोर था, उससे भी कमजोर नंबर पेश करें। यहाँ पे ज्यादा बड़ी स्ट्रेटेजी नहीं है, सिंपल सी बताऊंगा। टाटा स्टील का शेयर हंड्रेड हंड्रेड वन पे ट्रेड कर रहा है। ट्रेडर्स नाइनटी नाइन रुपीज का एसएल रखें सिंपल, और ऊपर में 105.50 का एसएल रखें जिन्होंने शॉर्ट कर रखा है। जब स्टॉक 105.50 के ऊपर निकलेगा तो मुझे 109 से लेके 113 रुपए तक की रैली दिखती है। निन्यानवे के नीचे पिचानवे रुपए तक की रैली, आ, गिरावट दिखती है इस स्टॉक में। इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्ड करें 95 पे किसी हाल में अगर स्टॉक मिल जाता है आपको किसी करेक्शन में और ऐड करना है आपको, और उसके बाद 90 रुपीस पे दो इंस्टॉलमेंट करनी है इस स्टॉक में। आप ये समझ लो, अगर आएगा तो करूंगा, नहीं आएगा तो नहीं करूंगा। पिचानवे और 90, वैसे भी हम बहुत पहले से इस पे पिचानवे बाय करवा रहे हैं, अभी बीच में एक बार पिचानवे आया था, हमारे व्यूअर्स ने खरीदा भी है, तो जिसके पास है बने रहिए, पैसा तो बन ही रहा है। ओवरऑल टारगेट्स की बात करूं तो एक सौ बीस रुपए का टारगेट होगा, यानी कि ऐसे बीस पच्चीस परसेंट के लक्ष्य देख रहा हूं मैं ऊपर में। ब्रोकरेज हाउसेस ने आज इस स्टॉक को डाउनग्रेड कर दिया है, बट उनका तो काम ही है, स्टॉक के रिजल्ट खराब तो डाउनग्रेड कर दो, रिजल्ट अच्छे तो अपग्रेड कर दो, तो वो छोड़ दीजिए। मारुति को मुझे अच्छे से याद है चौंसठ सौ का टारगेट दे रहे थे, आज देख लो दस हजार बारह हजार के टारगेट आ रहे हैं। तो ये सब तो सब वक्त का खेल है, तो आप बने रहिए इस स्टॉक में, मैंने आपको राय दे दी है, इस हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हैं। होप आपको वीडियो समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.